Hello everyone, welcome back to my channel Wisdom Academy. So आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं 26 मार्च 2022 की शिफ्ट का फर्स्ट शिफ्ट का पेपर। ठीक है, आज हम करेंगे 26 मार्च की पहली शिफ्ट का ये पेपर है और आज ही मैं ट्राई करूँगी कि इसके साथ इसकी मैथ्स के क्वेश्चंस भी करा दूँ, सो that आपका एक साथ 120 नंबर का पेपर प्रिपेयर हो जाएगा और आपको आइडिया लग जाएगा कि मैथ्स में किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं और सेम ऐसी पार्ट बी में। ठीक है, तो ये शिफ्ट है फर्स्ट और 26 मार्च का ये पेपर है। तो स्टार्ट करते हैं। Which among them is not the factor of a child maltreatment. Child maltreatment का मतलब है कि किसी भी तरीके से बच्चे को गलत तरीके से ट्रीट करना। तो केयर गिवर, सोसाइटी, पेरेंट्स और बुक तीनों ही कर सकते हैं, बट बुक्स नहीं कर सकती। So D is the right answer. When a child is able to order items along a quantitative dimension, the ability is called O. देखो ये पियाजे की थ्योरी में से लिया गया है और जब पूछ रहे हैं कि बच्चों को क्वांटिटिव डायमेंशन से ऑर्डर करना आ जाए, मतलब वो बच्चों को क्वांटिटी से समझने लगे, क्वालिटी और उससे नहीं, क्वांटिटी उन्हें समझ में आ जाए, तो हम इसको सैरिएशन बोलते हैं। स्पेशल रीजनिंग, मैपिंग और रीजनिंग यहाँ लगेगी नहीं, ये सैरिएशन है। ठीक है, नेक्स्ट है how many stage के did Kohlberg process in the theory of moral development. तो 6 स्टेजेस हैं, 3 लेवल है और 6 स्टेजेस हैं, तो 6 is the right answer. Which among these can affect the child negatively in the early age. Early age में बच्चे को क्या नेगेटिव तरीके से इफेक्ट करेगा, मतलब नकारात्मक प्रभाव क्या डालेगा बच्चे के ऊपर। एडुकेट इन्वॉल्वमेंट नहीं है तो अच्छी बात है। ऑथोरिटेटिव पेरेंटिंग भी ठीक तरीके की पेरेंटिंग होती है, मतलब दोनों का मिला जुला रूप होता है, स्ट्रिक्ट और उसका। और डाइवर्स और इफेक्टिव को पेरेंटिंग, इफेक्टिव को पेरेंटिंग तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर डाइवर्स होगा, बच्चे को चूज़ करना होगा कि मम्मी के साथ रहना या पापा को, जबकि बच्चे को तो दोनों ही चाहिए होते हैं, तो सी गलत, सी रहेगा इसका आंसर, क्योंकि सी नेगेटिव इम्पैक्ट डालेगा। ठीक है, what is the time period of the third trimester of pregnancy. देखो आप लोगों ने भी बहुत सारी वीडियोस देखेंगे होगी, टिकटॉक पर वीडियोस बनती है, इंस्टाग्राम पर रील्स बनती है, enter in second trimester, entering in third trimester, तो ये क्या होता है, तो आपको टाइम पीरियड बताना है प्रेगनेंसी का कि थर्ड ट्रीमेस्टर क्या होता है। तो बिल्कुल आखिरी के वीक होते हैं, मतलब कि छठा सातवां आठवां महीना आता है, आठवां सातवां आठवां नौवां महीना आता है इसमें, सातवां आठवां नौवां महीना, और उसके हिसाब से आप मंथ डे वीक निकाल लेना, तो इसका आंसर होगा 29 से 40 वीक्स। ठीक है, फिर है ADHD refers to, तो इसको मैंने बताया था वो जब हमने डिसेबिलिटीज़ करी थी, लर्निंग डिसेबिलिटीज़ जो बच्चों में होती है, तो उसमें इसकी फुल फॉर्म थी, और वैसे भी हमें पता ही है वैसे, attention deficit hyper activity disorder, attention deficit hyper activity disorder. जिन बच्चों को नहीं पता मैं उनके लिए बता देती हूँ कि ये क्या होते हैं। ये वो बच्चे होते हैं जो बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, मतलब कुछ ज़्यादा ही एक्टिव रहते हैं, हाइपर एक्टिव रहते हैं, कि ना तो वो खुद पढ़ेंगे ना वो किसी को पढ़ने देंगे, बार बार क्लास में डिस्टर्ब करते रहेंगे, या कभी कभी बहुत ज़्यादा अग्रेसिव हो जाएंगे, या कभी कभी ज़्यादा अपनी इमोशन से डील नहीं कर पाएंगे, बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाएंगे, या ना पढ़ेंगे ना पढ़ने देंगे, बार बार आप मना कर रहे हो मत करो मत करो, फिर भी बच्चा करेगा, तो हम उसको कहते हैं कि वो attention deficit hyper activity disorder से गुजर रहा है, ठीक है। सेवेंथ क्वेश्चन है, who among the following gave the theory of attachment. अच्छा, अटैचमेंट की थ्योरी किसने दी है? तो देखो वाइगोत्स्की, स्किनर, गार्डनर का तो हमने नाम सुना है और इनकी थ्योरीज भी हमें पता है। अगर हम इस ऑप्शन स्किप करके भी पढ़ना चाहें तो हम ये कर सकते हैं कि थ्योरी ऑफ अटैचमेंट किसने दी है, जॉन बॉल्वे ने, क्योंकि ना ही तो हमने अटैचमेंट की थ्योरी पढ़ी अभी तक, ना ही जॉन बॉल्वे की, तो ये हो सकता है अगर आप लगाना चाहो तो। नेक्स्ट है, for educational purposes learner with hearing impairment are classified into 4 categories. Yes, which among the following have the hearing loss range of 71 to 90 dB। देखो आपको भी पता होगा कि हमने देखो एक क्वेश्चन पढ़ते हैं कि एक स्वच्छ कान, स्वच्छ नहीं सॉरी स्वस्थ कान कहाँ तक से कहाँ तक की आवाज़ सुन सकता है, तो भी 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक होता है कि सुन सकता है। तो ये हियरिंग एम्पावरमेंट में ना जो जिनको सुनने में प्रॉब्लम होती है, हम इनको 4 तरीकों में बांटते हैं, 4 में डिस्क्राइब करते हैं। ये हम nios की बुक में पढ़ेंगे, डिटेल में है, नो प्रॉब्लम। तो उसमें ना हमने रेंज दी हुई है कि मतलब जितना हम सुन सकते हैं उससे कम सुन सकते हैं, उससे और कम, या कुछ ऐसे होते हैं जो बिल्कुल ही नहीं सुन सकते, और किसी किसी में वो जो सुनने वाला यंत्र होता है जो हमारे कान के अंदर डिवाइस होता है वही ख़राब होता है, या फिर वो बाय बर्थ होते हैं। तो इसमें अगर हम आए तो ये क्या होता है, सेवरे हियरिंग लॉस, ठीक है, थोड़ा थोड़ा सुनाई देता है, थोड़ा थोड़ा नहीं सुनाई देता, तो सेवरे हियरिंग लॉस आएगा इसका आंसर। माइल्ड का मतलब बिल्कुल हल्का हल्का कम सुनाई देता है, बिल्कुल हल्का हल्का। नेक्स्ट है which of the following is the part of meso system. तो ये ब्रोफ्रेनर की स्टोरी है, सॉरी स्टोरी कह रही हूँ, ब्रोफ्रेनर की थ्योरी है, उसमें से आपसे क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो मेसो सिस्टम का क्या पार्ट है, इमीडिएट फैमिली, ठीक है, वो इसका आंसर है। A child active efforts to construct literacy knowledge through informal experiences are called. एक बच्चा है वो एक्टिव एफर्ट्स कर रहा है अपनी नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करने के लिए, मतलब नॉलेज बनाने के लिए एफर्ट्स कर रहा है, पर थ्रू इनफॉर्मल एक्सपीरियंस, तो उसको हम क्या बोला जाएगा, तो उसको बोला जाएगा एमरजेंट लिटरेसी, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा आधिकारिक बाल पालन शैली का हिस्सा नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा आधिकारिक बाल पालन शैली का हिस्सा नहीं है? तो अनुकूलित नियंत्रण ठीक है, भागीदारी भी ठीक है, उच्च स्वीकृति भी सही है, बट कम स्वीकृति नहीं है। बालन पाल शैली में कम स्वीकृति थोड़ी आएगी, हम बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा स्वीकृति देंगे कि हाँ भाई कर लो चलो ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, when one neutral stimulus is paired with a stimulus it leads to a reflex responses, this type of learning is called. देखो ये क्या कह रहा है, मतलब ये है कि हम किसी भी एक उद्दीपक को, जिसने हिंदी में थ्योरी करी है, क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी है पावलोव की, उसको डिफाइन करा हुआ है। न्यूट्रल स्टिमुलस कह रहा है कि जब हम एक प्राकृतिक उद्दीपक को स्वाभाविक उद्दीपन के साथ जोड़ देते हैं, जब हम एक स्वाभाविक उद्दीपक को प्राकृतिक उद्दीपक के साथ जोड़ देते हैं तो उसको क्या कहा जाता है? तो ये रिफ्लेक्सिव होता है, रिस्पॉन्स मिलता है उससे, तो उसको क्लासिक कंडीशनिंग बोलते हैं, ठीक है। रीइंफोर्समेंट तो पता है स्किनर का, ऑपरेंट कंडीशनिंग भी स्किनर की, एक्सटेंशन ये पढ़ा है, तो ये क्लासिकल कंडीशनिंग का उसमें पूछा हुआ है। Kohlberg theory is related to which domain? पता है आपको मोरल डेवलपमेंट की थ्योरी दी है। According to Piaget's cognitive theory what is the second stage of development? So pre operational stage होती है सेकंड, फर्स्ट होती है sensory motor stage, second pre operational stage, third one is concrete operational stage and fourth one is formal operation stage. तो डी इसका राइट आंसर है। Which among them is the synonyms of ADHD? तो इसका होता है इन अटेंशन, कि बच्चा लगातार ध्यान नहीं रख सकता, ये ध्यान विकार की स्थिति होती है, उसको जितना भी बोले भाई पढ़ ले पढ़ ले पढ़ ले, नहीं पढ़ेगा, ध्यान ही नहीं देगा। तो इसका सिम्टम क्या हो सकता है? इन अटेंशन। सिम्टम्स क्या हुआ? इन अटेंशन की ध्यान नहीं दे पाएगा। एंजाइटी, फटीग्यू, लो मूड, ये सब उदासीनता के उदाहरण है, बट ADHD में बच्चे को अटेंशन देने में बहुत प्रॉब्लम होती है। Which one of the following is the factor affecting physical growth in a child? इनमें से ऐसा कौन सा फैक्टर है जो बच्चे की शारीरिक क्षमता को प्रभावित करेगा, शारीरिक वृद्धि को? पियर्स, टीचर्स, रिलीजियस प्लेसेस नहीं, शारीरिक से इसका कोई लेना देना नहीं है, बट ये हेरिडिटी, हेरिडिटी का लेना देना है। मान लो फिजिकल ग्रोथ, आपको ड्राइविंग लाइसेंस बनाना है, बस आपको कलर ब्लाइंडनेस है, और कलर ब्लाइंडनेस कोई बीमारी नहीं है और ना ही ये ठीक हो सकती है, ये हेरिडिटी है, ये हेरिडिटी प्रॉब्लम है जो चलती चली आ रही है। तो अगर आपको कलर ब्लाइंडनेस है तो आपका नहीं बन पाएगा और आपको कलर्स को भी पहचानने में दिक्कत होगी, तो यहाँ पे फिजिकली ग्रोथ आपकी इफेक्ट होगी, तो ये हेरिडिटी की वजह से होता है। What are the main cognitive learning styles? Audio visual manuscript, audio and visually, audio visually, auditory and kinesthetic और विजुअल एंड काइनेस्टिक। मतलब मेन कॉग्निटिव लर्निंग स्टाइल पूछे हैं, तो विजुअली पढ़ सकते हैं, ऑडिटरी पढ़ सकते हैं और काइनेस्टिक भी पढ़ सकते हैं। मैन्युस्क्रिप्ट नहीं होता, ऑडिटरी और विजुअल भी नहीं होता, सिर्फ दोनों काइनेस्टिक भी होते हैं, ठीक है। तो ये इसका आंसर है। Which of these is not the factor that affects learning? आपको उन ऑप्शन में से वो चूज करने हैं जो लर्निंग को इफेक्ट नहीं करता है। स्कूल करता है, लैंग्वेज करती है, फैमिली करती है। नेम ऑफ अ चाइल्ड उसकी लर्निंग को इफेक्ट नहीं करेगा, बच्चे का नाम ज़्यादा तो नहीं करेगा। वैसे कोई टेढ़े मेढ़े नाम रख दो तो फिर भी बच्चा बोलने लगता है, बट इतना ज़्यादा इसका रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है। नेक्स्ट है, in which stage the ability of conservation start developing in a child? वो कौन सी स्टेज है जिसमें कंजर्वेशन बच्चों को आने लगती है? तो प्री ऑपरेशनल में ये स्टेज जो है दिक्कत करती है बच्चों को, बट कंक्रीट में उसके ठीक अगली वाली में मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में आते ही बच्चों को कंजर्वेशन की समझ हो जाती है, आ जाता है 7 से 11 की उम्र में। तो third D is the right answer.
What is the time period of the foetus? Choose the closest answer. Foetus का मतलब भ्रूण, भ्रूण इन the sense कि जो मतलब गर्भ में जो है वो भ्रूण का, उसकी हमको टाइम बताना है। तो 9 वीक टिल बर्थ तक वो भ्रूण रहता है, फ्यूटस रहता है 9 वीक से टिल बर्थ तक। What is considered to be the best child rearing style? Rearing means हम यहाँ पे पेरेंटिंग भी बोल सकते हैं। What is the considered to be the best child rearing parenting style की मतलब कौन सा पेरेंटिंग का सबसे अच्छा स्टाइल है? तो परमिसिव, अनइन्वॉल्व, ऑथोरिजिव नहीं, ऑथोरिएटिव। और यह भी थोड़ा सा पहले भी मैं डिस्कस कर रही थी। ऑथोरिएटिव में क्या होता है कि बच्चों को थोड़ी हद तक छूट दी जाती है और थोड़े हद तक कंट्रोल रखा जाता है, मिला जुला पेरेंटिंग का रूप होता है ये मिला जुला, तो ये सबसे अच्छा हम कंसिडर कर सकते हैं। According to Tyler's model the last phase in curriculum design is, ये इवेल्युएशन है, ठीक है। करिकुलम की लास्ट फेज का ये टाइलर है, टाइलर का मॉडल भी हम पढ़ेंगे, ये nios में ही है। नेक्स्ट है what does article 45 refers to. तो इतनी बार हमने nios की बुक में इतने सारे चैप्टर कर लिए, जितने तो चैप्टर नहीं करे उससे ज़्यादा तो आर्टिकल 45 का नाम आया होगा। तो आर्टिकल 45 क्या कहता है? Mid day meal, teacher, teacher learning process नहीं, ये कहता है एजुकेशन फॉर ऑल, शिक्षा से रिलेटेड हमारा आर्टिकल है 45 और article 21A। So next question है which one of the following is not the feature of inclusive education. Inclusive education की इनमें से कौन सी विशेषता नहीं है? Making it flexible, yes. Rote memorization नहीं, बच्चों को रटना सिखाना तो कोई भी शिक्षा नहीं कहती ना कि रट के सिखाओ। अब तो बच्चों को करने के लिए जोर दिया जाता है, सीखने के लिए जोर दिया जाता है, लर्निंग बाय डूइंग पे जोर देते हैं। तो बी आंसर होगा, ये इसका फीचर नहीं है, हमें बच्चों को रटाना नहीं है। Which among them is the cause of religion diversity? Religion diversity का क्या कारण हो सकते हैं? लैंग्वेज, मीडिया, हिस्टोरिकल कॉजेज और फैमिली। रीजनल डाइवर्सिटी, हाँ हिस्टोरिकल कॉजेज अलग अलग होते हैं, हर लोगों ने हर किसी की तरफ से अलग अलग धर्म अपनाया है। जैसे कि मान लो जो हिंदू भी थे, चंद्रगुप्त मौर्य उसने जैन धर्म अपनाया, अशोक ने बौद्ध धर्म अपनाया, तो बहुत सारे ने, तो ये हिस्टोरिकल कॉजेज हो सकते हैं हमारी रीजनल डाइवर्सिटी के अलग अलग होने के। रीजनल डाइवर्सिटी मतलब कि अलग अलग धर्मों की विशेषता, अलग अलग धर्म। So feminism is about, feminism means हमें लगता है फेमिनिज्म ओ तू तो फेमिनिज्म है, तू औरतों को फेवर करता है ये वो। फेमिनिज्म का हम मतलब लेते हैं कि औरतों के अधिकारों के लिए या औरतों की बात करना, मतलब फेमिनिज्म का मतलब एक गलत यूज़ करते हैं हम आज के टाइम पे भी, नारी सशक्तिकरण के टाइम पे भी हम फेमिनिज्म का गलत वर्ड यूज़ करते हैं। गलत का मतलब होता है कि वुमेन के बारे में सब कुछ करना, वुमेन्स को प्रेफरेंस देना, वुमेन की बातें करना, वुमेन को आगे रखना, वुमेन को चांसेस देना, वुमेन को नौकरी देना, वुमेन को पढ़ाना, लड़कियों को पढ़ाना। लेकिन नहीं, जो फेमिनिज्म है वो इक्वल राइट्स फॉर ऑल की बात करता है कि लड़का लड़की दोनों एक बराबर है, दोनों के अधिकार एक जैसे होने चाहिए। तो feminism is about equal rights for women, not the education for women, ठीक है। So when was IEDC initiated? तो IEDC initiated in 1974।
ठीक है। What is the full form SSA? Sarva Shiksha Abhiyan आपको पता है। Why it is difficult to implement of inclusive education? Inclusive education को हमको इम्प्लीमेंट करने में इतनी ज़्यादा दिक्कत क्यों आ रही है? क्योंकि no tested methods and unavailability of teaching aids. एक तो टीचिंग एड्स नहीं है हमारे पास, क्योंकि अगर हम एक कक्षा में विभिन्न विविधताओं वाले बच्चे लाना चाहते हैं तो हमें विभिन्न प्रकार के उपकरणों का भी प्रयोग करना पड़ेगा उनकी आवश्यकता के अनुसार, बट हमारे पास वो टीचिंग एड्स नहीं है। और नो टेस्टेड मेथड्स, मेथड भी नहीं है पढ़ाने के लिए टेस्ट करे हुए कि हाँ ये चीज़ सही है या नहीं, ठीक है। सो बी एंड सी का मिला जुला के पहला है और डी तो नेगेटिव है, वो आंसर होगा नहीं। No we can easily implement them, no it is not a easy task, it is a very difficult for a teacher to apply in a class where they have to attend so many students, everyone have individual difference, so it is very difficult for us to how to teach in a class in a very different manner, so it is difficult. 10th question is who categorize the curriculum in four aspects like a product, a program and learning outcomes, a planned learner experiences. इनमें से ही चार नाम दिए गए हैं, आपको बताना है कि किसने करिकुलम को चार एस्पेक्ट में करा था कि जो करिकुलम है वो क्या है। एक उत्पाद है और फिर एक प्रोग्राम है जिसको हम चला करके आउटकम्स निकालते हैं और लर्नर एक्सपीरियंसेस के थ्रू हम उसको अच्छा करते हैं। तो ये बेने एट ऑल, ठीक है, बीने एट ऑल इसका नाम है, इन्होंने दिए थे ये थ्योरी। पढ़ेंगे अभी हम NIOS में। ये करिकुलम में आएगा 502 की लास्ट ब्लॉक में, 5 ब्लॉक है उसमें, 1 2 3 4 5 5, हाँ 5 ब्लॉक है उसमें, पांचवें ब्लॉक में है वो। Next one is which of the following include inclusive education. तो इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं, हमारा IEDC जिसकी अभी हमने पढ़ा, स्थापना कब हुई है 1974 में, तो ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है what does inclusive education means. Inclusive education का मीन्स क्या है? Including disabled, including nature, including technology, including parents. तो इन सबसे अच्छा बेस्ट ऑप्शन तो ये है इंक्लूडिंग डिसेबल्ड, बट वैसे भी ए ने भी ना पूरा नहीं बताया, इनकी इंक्लूसिव एजुकेशन का मीनिंग ए ने भी सही से डिस्क्राइब नहीं करा है, क्योंकि not only including disabled, inclusive education का एरिया जो है बहुत वास्ट है। तो हम बट ऑप्शन के साथ जाएं तो हम ए के साथ जाएंगे, तो A should be the right answer. Next है curriculum design does not consist of. Curriculum design में इवैल्यूएशन आता है, ऑब्जेक्टिव आता है, सब्जेक्ट भी मैटर करता है, बट टीचर को ध्यान में रख के नहीं बनाया जाता है, तो डी इसका राइट आंसर होगा। Who among them has talked about four pillars of education in her report? तो मॉन्टेसरी, रूसो, डेलर और गांधी। तो डेलर ने चार पिलर्स बताए अपनी एजुकेशन के, इसकी ये कोई रिपोर्ट होगी तो हम पढ़ेंगे डिटेल में। नेक्स्ट है which one of the following is the biological term. Biological term जो अपने आप ही है, जैविक टर्म क्या है? फेमिनिज्म नहीं, लड़कियों को बताता है, मैस्कुलाइन नहीं, पैट्रियार्की नहीं, पिता से मिली हुई वो चीज़, मैस्कुलाइन मतलब मैस्कुलिन नहीं, सेक्स बायोलॉजिकल टर्म है अपने आप ही, female, girl, girl boy, female, मेल, ये अपने आप ही बायोलॉजिकल चीज़ें हमारे इसमें बनाने में हमारा कोई योगदान नहीं है। Which one of the following is not the consequences of sexual abuse? Sexual abuse का कौन सा, मतलब कि आपके साथ भी, मतलब भगवान करे कि ऐसा किसी के साथ ना हो, मान लो किसी के साथ सेक्सुअल अब्यूज़ होता है, ठीक है, तो सेक्सुअल अब्यूज़ को फील करने के बाद, उस सिचुएशन को, इतनी रॉ सिचुएशन को फेस करने के बाद आपके क्या कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं, मतलब क्या रिजल्ट हो सकता है। डिप्रेशन बिल्कुल हो सकता है, एंजाइटी, एंगर भी हो सकता है, बट कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, कॉन्फिडेंस नहीं होगा, आपको बड़ी सी चिड़ सी होने लगेगी, मतलब गंदी सी फीलिंग आएगी, तो कॉन्फिडेंस तो हम नहीं कह सकते। तो depression, anxiety, anger should be there, but confidence not. Next one is there are dash basis of any curriculum. चार टाइप के करिकुलम बताए गए हैं बेसिस के, मतलब अभी 4 पिलर्स पढ़े हमने तो 4 इसका आंसर है, ठीक है। There are 4 basis of curriculum. Next है what is the hidden curriculum. Hidden curriculum क्या होता है? देखो छुपा हुआ करिकुलम क्या होता है कि हम ये बच्चों को पढ़ाते नहीं हैं, मतलब देखो ऐसा नहीं होता ना कि हमने एक साल का करिकुलम बनाया, सिलेबस बनाया, करिकुलम बनाया और हम बच्चों को जो सिखाना चाह रहे हैं बच्चे वही सीखें, उसके अलावा एक भी चीज़ ना सीखें। ऐसे ना जाने डेली की कितनी सारी एक्टिविटीज़ होती हैं कि जाने अनजाने में हम बच्चों से सीख लेते हैं कि हमें ये नहीं पता था, हमें बच्चों ने ये सिखाया। और ऐसे ही ना जाने हम बच्चों को जिस तरीके से वो दे रहे हैं बच्चे किस तरीके में लेते हैं, ना जाने कितनी सारी बच्चे चीज़ें करते करते ही बच्चे सीख जाते हैं। तो हम इसको हिडन करिकुलम बोलते हैं कि ये सब ऐसा मेंशन नहीं है, ऐसा लिखा हुआ नहीं है ये चीज़ें, बट हाँ बच्चा एक साल में या कुछ महीनों में ये चीज़ें सीख लेता है, कुछ चीज़ें वो फिक्स होती हैं, उसको हिडन करिकुलम बोलते हैं। Like curriculum that is not taught and it include child experience, ये बच्चों के एक्सपीरियंस के अंदर छुपा होता है। तो बी और सी को मिला के ए बना है और A chapter is a text book hidden curriculum कैसे हो गया अगर वो चैप्टर है तो? वैसे भी आप इसको ऑप्शन से कर लेते तो ए सही आंसर होगा इसका। नेक्स्ट है who describe the curriculum as a systematic group of course and sequences required for graduation in a major field of study. तो एक किसने करिकुलम को इतने अच्छे से डिस्क्राइब करा है कि एक सिस्टमेटिक ग्रुप होता है कोर्स का और सीक्वेंसेस रिक्वायर्ड होता है किसी भी स्टडी के मेजर फील्ड में स्टडी करने के लिए, तो कार्टर we good ने इसके बारे में बात करी है, ठीक है। नेक्स्ट है which of the following programme has the objective of universal retention by 2010। तो ये सर्व शिक्षा अभियान को जब 2000 में शुरू किया गया था तो उसका ये सार्वभौमिक लक्ष्य था कि 2010 तक हमको हमारे सारे ऑब्जेक्टिव पा लेने हैं, तो ये सर्व शिक्षा अभियान था, ठीक है। नेक्स्ट है which among them is not the strategy to teach mathematics. Mathematics पढ़ाने की क्या रणनीति नहीं होनी चाहिए? Discovering, inductive, deductive, very good, analysis, synthesis, ठीक है। टेक्स्ट बुक क्वेश्चन सॉल्विंग, मतलब कि मैथ्स के बस टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन सॉल्व करा दो, that's it, maths खत्म, मैथ्स हो गई, नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। डेली लाइफ से रिलेटेड चीज़ें होनी चाहिए, लगातार उसको यूज़ करते रहना चाहिए। तो डी इसका आंसर होगा कि सिर्फ टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन करा देना is not enough for teaching mathematics. What is the full form of ICT? आप सबको बताने की जरूरत नहीं है, पता है, information and communication technology. Which one of the following is not the component of language? Language का कौन सा कंपोनेंट नहीं है? फोनिक साउंड, यस, आ ई उ आ ई उ ए ओ, ये है phonic sound. Gross motor skills, ये तो हमें काम करना है इनमें तो। सिंटेक्स और पैरामेटिक्स, प्रैग्मेटिक्स, ये 503 में है, पढ़ेंगे, बताऊंगी क्या होता है अगर आपको नहीं पता। बी है इसका आंसर वैसे, ग्रॉस मोटर स्किल्स, ठीक है। Which one of the following enhance listening, क्या लिसनिंग को इनहेंस करता है? Boredom, fatigue, discomfort, so it is interest, interest enhance करता है। Which of the following is not the effective technique for translating mathematics curriculum in a classroom? तो इसमें से कौन सी तकनीक इफेक्टिव नहीं है मैथ्स को क्लास में पढ़ाने की? Assignment, drill and practice, playway और solving question roll number wise on black board. तो ये तो नहीं है क्योंकि देखो बच्चे ना बोर हो जाएंगे, मतलब एक रोल नंबर के बाद दूसरा रोल नंबर जाएगा, दूसरा रोल नंबर के बाद तीसरा रोल नंबर जाएगा पढ़ाने। अब बच्चों को पता है, अब उसे ये भी पता है बच्चों को कि इसके बाद मेरे ऊपर ये क्वेश्चन पड़ेगा, वो पहले ही पुट करके रख लेगा, पहले ही सॉल्व करके रख लेंगे। जो बच्चा जाएगा वही एक्टिव होगा, बाकी सारे बच्चे बोर हो जाएंगे। तो ये कोई इफेक्टिव तकनीक नहीं है। इफेक्टिव तकनीक ये हो सकती है हम रेंडमली किसी को भी खड़ा कर दें, है ना। सो डी गलत है। The inductive approach is suitable in which situation? Inductive approach किस सिचुएशन में हमारे लिए अच्छी हो सकती है? इंडक्टिव अप्रोच होता है कि बातें घुमा घुमा के जाना। Introduction of new topic, derivation of formulas and introduction of new topic. मतलब इंडक्टिव का मतलब है कि डायरेक्ट फॉर्मूला बता दो फिर बच्चे उसको अप्लाई करेंगे। तो यही है कि डेरिवेशन फॉर्मूले का कर दो और फिर न्यू टॉपिक को इंट्रोड्यूस करो। सो ये हो सकता है 6th का B. Models, derivation of formulas, तो बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है which of the following is not the approach of assessment for learning. Assessment for learning, अधिगम का आकलन। इस पर मैंने एक वीडियो बनाई हुई है कि बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें से एक ना एक क्वेश्चन हमें देखने को मिलता है, चाहे वो DSSSB हो या ctet हो, STET हो, रीट हो, ये मैंने दिए एग्जाम्स, तो इसमें ये क्वेश्चन आते हैं इनसे रिलेटेड कि असेसमेंट फॉर लर्निंग यानी अधिगम का आकलन है ना, assessment for learning. Assessment for learning का मतलब है अधिगम का आकलन, यस, अधिगम फॉर लर्निंग, अधिगम के लिए आकलन जो भी है। तो इसमें से क्या है, इसकी बेस्ट अप्रोच नहीं है। पीयर असेसमेंट सही है, कंप्यूटर बेस्ड असेसमेंट भी ठीक है, only assignment is the not correct, teacher led assessment ये भी ठीक है। ऑप्शन में अगर हम जाए तो हम सी के साथ जाएंगे कि only assessment, assessment for learning के लिए ठीक नहीं है टूल्स। नेक्स्ट है which among them is are the advantage of enterprise resource planning, ERP का क्या एडवांटेज है? Security of data and supports pedagogy, yes. Not friendly तो नेगेटिव चला जाएगा, security of data supports pedagogy तो दोनों ही दे रखा है फर्स्ट में, तो ए ठीक है। नेक्स्ट है which among them is not the major area of educational management. Educational management में का क्या एरिया नहीं है, ठीक है, parent related, school functioning, teacher related, learner related, तीनों ही है, BCD, but A नहीं है क्योंकि ये तो घर से रिलेटेड मैनेजमेंट होगा ना यहाँ पे।
एजुकेशनल रिलेटेड थोड़ी। नेक्स्ट है the sensitive period for language development is childhood. ये हमने बहुत बार हम डिस्कस भी कर चुके हैं कि ये जो प्री कॉन्सेप्शनल स्टेज होती है, प्री कंक्रीट स्टेज, ये सीखने के लिए बहुत ज़रूरी है। चाइल्डहुड में बच्चा बहुत जल्दी, बहुत तेज़ी से, बहुत अच्छे सीखता है। ये ब्रेक भी होगा, ये ब्रेक भी एक ऐड भी देखा होगा आपने कि बच्चे के 90% का दिमाग का जो विकास है वो 5 साल तक हो जाता है। तो चाइल्डहुड वाली जो एज है ना, वो हर एक डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है, स्पेशली लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए, क्योंकि 2 साल से के बाद बच्चा पूरा ठीक हो जाता है बोलने के लिए। 11th question है LED refers to, तो हमको पता है लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस जो कि चॉम्स्की ने दिया है, ठीक है। Comprehension of a heard discourse include 2 kinds of process, those are top down and bottom up. Yes, ये भी है, डिस्कोर्सेज के भी बारे में पढ़ेंगे। तो कॉम्प्रहेंशन करने का क्या होता है, एक तो टॉप डाउन ऊपर से नीचे और बॉटम अप नीचे से ऊपर, तो ये सारी चीज़ें हमने सीखनी है अभी। नेक्स्ट है new words which are formed from the initial letter of a set of other words are called as acronyms. मतलब कि मान लो ये new words from which are formed from the initial letter, final letter कहीं से भी स्टार्ट कर लो, उसको हम बोलते हैं एक्रोनियम्स। ये गेम होता है, जैसे कि मान लो मेरा नाम है कोमल, तो एल से खत्म हुआ लाइट, टी पे खत्म हुआ टेलीविजन, एन पे खत्म हुआ नोज, ऐसे करके यही हम इनिशियल वर्ड्स के इनिशियल लेटर के साथ भी कर सकते हैं, तो इसको हम एक्रोनियम्स बोलते हैं। नेक्स्ट है if we consider that there are 6 stages in children's first language acquisition, what is the time period for one word stage. तो वन वर्ड स्टेज होती है 9 to 8 month की, जब बच्चा बबलिंग कुइंग के आगे बढ़ जाता है वन वर्ड स्टेज आ जाती है, जिसे हम एक नाम भी है इस वन वर्ड स्टेज का, टेलीग्राफिक स्टेज शायद, यस वन वर्ड स्टेज या टेलीग्राफिक स्टेज होती है ये। तो इसमें बच्चा वन वर्ड बोलता है मम करके ऐसे, तो इसका टाइम क्या होता है 19 to 18 month, ठीक है। Which of these is not used as the ICT tool for communication between parent and teacher. ICT tool नहीं है पेरेंट और टीचर के बीच में बात करने के लिए, ICT tool नहीं है, ठीक है। टूल तो है बट ICT नहीं है, मतलब कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का यूज़ नहीं हो रहा। सो वेबसाइट है, फ़ोन मैसेजेस भी हैं, ब्लॉग्स भी है, बट पोस्टल लेटर तो ICT नहीं है ना। पोस्टल लेटर तो एक ट्रेडिशनल मेथड है हमारे डिलीवरिंग का किसी भी चीज़ का, कम्युनिकेशन का, तो बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है which of the following is not including in the decoding process. Decoding process में क्या नहीं होता? इनोनेशन लेवल होता है, सिलेबल लेवल होता है, फोनोनियम लेवल होता है, बट राइटिंग लेवल नहीं होता। ये मुझे भी नहीं पता, बट हम जब डिटेल में पढ़ेंगे तो श्योर हम इसको कर पाएंगे। How can we assess students through ICT? ICT के थ्रू हम बच्चों को कैसे असेस कर सकते हैं? Electronic gadget and synchronous online meetings, तो हाँ ऐसे जज कर सकते हैं, दोनों को कंबाइन करके दे दिया तो बी ऑप्शन ठीक है। Which of the following is not the category of assistive technology? Technology को असिस्ट करने की कैटेगरी क्या नहीं है? तो ऑब्वियसली बुक्स, क्योंकि हमारा पढ़ने का ट्रेडिशनल मेथड है। Computer access and instruction, yes is it technology. Academic learning as technology. Argumentative communication is it technology, but books is not.
Which of the following is support by Broca's frontal lobe? तो ब्रोकास फ्रंटल लैब के द्वारा किसको सपोर्ट किया गया था? Language production and grammatical processing, grammatical processing and word meaning. तो लैंग्वेज प्रोडक्शन दोनों वर्ड मिला के दे रखे हैं, ऑप्शन तो बढ़िया है, हम बढ़िया के साथ जाएंगे। सो बी इसका राइट आंसर है। आप लोग भी देखो, अगर आपको यहाँ से एक हिंट मिल रहा है, मुझे नहीं पता आप लोग कर पा रहे हो नहीं, बट मुझे तो मिल रहा है। आगे जाके हम लोग अगर पेपर देते हैं तो अगर हमको दिखता है कि एक ऑप्शन में दो ऑप्शन दिए गए हैं एक साथ, तो वो वाला ऑप्शन ज़्यादा बेस्ट होगा कंपैरिजन टू अदर। तो किसी एक को टारगेट करने की जगह हम दोनों वाला ऑप्शन लगा सकते हैं, तो 90% चांसेस है कि वो ऑप्शन ठीक हो जाए, है ना। तो ये हमें काम कर सकता है किसी भी एग्जाम में जो हम देने वाले हैं। नेक्स्ट है assessment for learning comprises of how many phases. Assessment for learning के कितने फेजेस होते हैं? दो, ठीक है। नेक्स्ट है what is the fourth step in developing a unit plan. Unit plan का, अरे यार पता है क्या है, ये यूनिट प्लान बनाने के ना पूरे चरण दिए गए हैं, ये 6 स्टेप हैं कि यूनिट डिसाइड करना, बच्चों को पढ़ाना, पूर्वानुमान लगाना, कुछ समथिंग ऐसे करके वो यूनिट प्लान है। जब पेपर था तो उस टाइम पे मैंने मतलब पहले पहले वर्ड लेकर के याद करे थे, बट बी ऑनेस्ट मैं अभी भूल चुकी हूँ। बट अभी इसको यूनिट प्लान पढ़ेंगे क्योंकि बहुत डिटेल में nios में यूनिट प्लान के बारे में है, यूनिट टेस्ट के बारे में है, इकाई योजना है ना, पूरे पूरे टेस्ट का पूरा पाठ योजना, लेसन प्लान, वो बहुत सब है उसके बारे में तो हम पढ़ेंगे। तो क्या है इसमें, evaluation, objective, planning about interaction और डिवीजन ऑफ यूनिट। तो फोर्थ स्टेप क्या है, प्लानिंग अबाउट इंटरेक्शन, ठीक है। नेक्स्ट है which is not the characteristics of a good assignment. Good assignment की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है? Have correlation with previous knowledge होना चाहिए, अच्छी बात है। Objective is clear, nice. Specific steps and books are given. अगर हम बता ही देंगे कि भाई तुम्हें यहाँ से असाइनमेंट बनाना है, ये तुम्हारे स्टेप्स होंगे, तो फिर ये असाइनमेंट अच्छी क्या, बच्चों को मेहनत ही क्या करनी पड़ेगी। तो ये गुड असाइनमेंट का कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है, तो सी आएगा। टास्क is defined, हाँ टास्क डिफाइन करना है कि क्या करना है वो ठीक है। Deductive approach is teacher centred, obviously deductive approach की क्या करा, जाके फॉर्मूला बता दिया बच्चों को, जाओ बच्चों क्वेश्चन करो, तो ये टीचर सेंटर है, लर्नर सेंटर थोड़ी है, तो ए इसका आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट है yoga is not associated with fitness, mind stability के साथ है, बट रिलीजन से कोई लेना देना नहीं है। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में है, भाई भाई सारे कर लो योगा, मिलेगा मोगा, मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है, सारे योगा कर लो, रिलीजन से कोई रिलेटेड नहीं है इसका, कोई भी कर सकता है, सबके लिए सब बढ़िया है। Separation anxiety develops in which phase of child development? Separation anxiety, separation anxiety क्या होती है कि इस फेज में आके ना बच्चा चाइल्ड डेवलपमेंट जब हो रहा होता है उसको लोगों के साथ रहना अच्छा नहीं लगता, मिलना जुलना अच्छा नहीं लगता, इकट्ठे रहना अच्छा नहीं लगता, वो सेपरेट कर लेता है अपने आप को लोगों से, लोगों की बातों से, उसको अकेला रहना ज़्यादा पसंद करता है, ठीक है। जैसे हमारे लोग हैं, हम समझ चुके हैं कि सारे बदतमीज हैं, सबको अपने आप से मतलब है, तो अकेले रहो खुश रहो। सो कॉल्ड हम लोग कोट्स भी लगाते हैं, स्टेटस डालते हैं, अकेले रहो खुश रहो, ये वो लर्न करो। तो जब चाइल्ड डेवलपमेंट हो रहा होता है ना तो इसका थर्ड फेज होता है कि मतलब पहले मिलना जुलना, फिर अलग होना, फिर सेपरेशन एंजाइटी होती है कि अलग होने की एंजाइटी।
मतलब अभी हम इस वाले फेज में बच्चा अलग रहना सीखा नहीं होता, उसको अलग रहना अच्छा नहीं लग रहा होता, बट ये सेपरेशन एंजाइटी होती है कि अलग होने की, दूर रहने की एंजाइटी कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों अलग हो गए, क्यों दूर हो गए, क्यों वो मेरे से बात नहीं कर रहा कर रही। बट एक टाइम पे आके समझ जाता है कि सब बेकार है, बट अभी वो वाला फेज आया नहीं है, वो आएगा। तो इसको हम सेपरेशन एंजाइटी बोलते हैं और ये थर्ड फेज में होता है। नेक्स्ट है which one among them is the form of visual art. Visual art जिसे हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, हैंड ब्लॉक पेंटिंग है, रीजनल म्यूजिक सिर्फ सुन सकते हैं, क्लासिकल डांस देख सकते हैं, क्लासिकल म्यूजिक भी सुन सकते हैं। तो विजुअल आर्ट है हमारा हैंड ब्लॉक पेंटिंग, ठीक है। नेक्स्ट है which is not the principle of cooperative learning. Cooperative learning का कौन सा प्रिंसिपल नहीं होता है? इंडिविजुअल अकाउंटेबिलिटी, यस, सबकी अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। Equal status interaction, yes, equal participation चाहिए। ऑब्जर्विंग एनवायरनमेंट नहीं, ऑब्जर्व करने के लिए नहीं हो तुम वहाँ पे, तुम्हें कोऑपरेटिव लर्निंग करनी है, बराबर का साथ देना है। पॉजिटिव इंटरडिपेंडेंस होती है, but C is the right answer, C नहीं होना चाहिए। How many organs are there in Ghatastha yoga? Ghatastha yoga में कितने ऑर्गन्स होते हैं? तो 7। There are dash yoga has been commonly used to describe the practice of asana. आसन के लिए क्या योगा यूज होता है? हाथ आसन, ठीक है, हाथ पोस्चर्स के लिए। Which one of the following can not be listed under observatory activity? Observatory activity के अंदर क्या नहीं आ सकता? Writing one article, watching video of fort making, looking at pictures of some content first time, walking in a fort. तो जब भी आप तीनों के नीचे एक्टिविटी कर रहे हो तो आप लोग ऑब्जर्व कर रहे हो, आप लोग कुछ देख रहे हो, वीडियो देख रहे हो, पिक्चर्स देख रहे हो, फोर्ट में जा रहे हो तो आसपास की चीज़ें देख रहे हो, बट आर्टिकल में आप अपने फाइन मोटर स्किल्स का यूज़ कर रहे हो, आप राइट कर रहे हो, आप कुछ लिख रहे हो, तो ए इसका राइट आंसर होगा। Which of the following is not included in broad themes and EVS? EVS के 5 थीम्स हैं, आप मतलब थीम्स में बांटा हुआ है आपको पता है, तो ट्रेवल, फूड, वाटर थीम्स है, बट एयर कोई थीम्स नहीं है, ये सब थीम है, मतलब अंदर है उसके। What is the first step of action research in social science? Social science में एक्शन रिसर्च बनाने का फर्स्ट स्टेप क्या है? Developing a focus, analyse the problem, preposition, planning for intervention. C तो है ही नहीं, ए है डेवलपिंग अ फोकस, ठीक है। नेक्स्ट है how many phases are there in Bowlby's theory. ये देखो अगर आपको याद हो तो हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ा था, किसी ने थ्योरी दी थी, किसकी? थ्योरी ऑफ अटैचमेंट, तो वो किसने दी थी? जॉन बॉल्वे ने। तो जॉन बॉल्वे की थ्योरी में कितने फेजेस होते हैं? 4, ठीक है। नेक्स्ट है which is not the characteristics of a democratic classroom. Democratic classroom का क्या कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है? हेल्पफुल स्टूडेंट्स बहुत अच्छी बात है, shared responsibility, democratic values, yes. Teacher is authority, teacher मतलब टीचर ही सब कुछ है, टीचर की बात मानो, टीचर को देखो, टीचर जो बोल रहा है वो करो, अपने आप से कुछ मत बोलो, तो ये गलत है, ये नहीं है कैरेक्टरिस्टिक्स। नेक्स्ट है which civilization among them use to practice yoga. तो किस सिविलाइजेशन से प्रैक्टिस योगा करी जा रही है? तो हिंदू वैली सेलिब्रेशन से, हिंदू घाटी सभ्यता से, हड़प्पा घाटी सभ्यता से हमारी ये चली आ रही है, ठीक है।
नेक्स्ट है which of the following is the fourth step in activity based learning. इनका फेवरेट है क्या फोर्थ स्टेप? हर एक का फोर्थ स्टेप पूछा हुआ है, fourth step, fourth step. So activity based learning का फोर्थ स्टेप क्या होता है? रिवाइज करना, planning, reflecting, conduct activities, first, third and second step and fourth one is revising, ठीक है। नेक्स्ट है how many type of parents internal working models are in attachment theory. भाई ये बॉलवे की अटैचमेंट थ्योरी ना पढ़नी पड़ेगी, बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो कितने स्टेप है उसमें, कितने मॉडल हैं, कितने टाइप है पेरेंट्स के? 4। ओ अच्छा, अटैचमेंट थ्योरी पैरामीटिव समझ गई, पैसेमिट parents, authoritative parents, authoritative parents जो है ओके वो वाली होगी शायद। ये 4 पेरेंट्स के बारे में बात की हुई ना, तो यही है, मतलब नाम याद रखना पड़ेगा। ये तो पता तो है उस थ्योरी में क्या है देखो, बट एकदम से नाम नहीं आता रहा, ये होगी फिर। नेक्स्ट है last step is in the problem solving model is determine the root cause of the problem. नहीं तो फर्स्ट स्टेप होना चाहिए। डेवलप अल्टरनेटिव सॉल्यूशन, ठीक है। इवेल्यूट the outcomes, हाँ क्या आउटकम्स क्या निकल के आ रहे हैं, सिलेक्ट अ सिचुएशन, तो सी का लास्ट स्टेप है ये, ठीक है, शुक्र है फोर्थ नहीं पूछा। Which is not the process of cognition in science language. Cognition का साइंस लैंग्वेज में कौन सा प्रोसेस नहीं है? Applying, remembering, understanding, reading text नहीं है, ठीक है। अप्लाइंग, रिमेम्बरिंग, अंडरस्टैंडिंग, बाद में अप्लाइंग, क्रिएटिंग, एनालाइज, सेंसलेशन, जो भी है। नेक्स्ट है which of the following is not the scope of art education. Art education का स्कोप क्या नहीं है? Personal development, holistic knowledge, rote memorization, academic development, तो रोट मेमोराइजेशन, ठीक है। रटना तो किसी में भी कहीं भी नहीं सिखाना है हमने बच्चों को। नेक्स्ट है which of the following is the characteristics of autism. Autism का मैंने लर्निंग डिसेबिलिटीज वाली जब वीडियो कराई थी बताया था ऑटिज्म का मतलब क्या है। Over sleeping, can not read, scaffolding नहीं, एब्जॉर्ब इन the self, अपने आप को अपने आप में ही रहना, स्वलीनता से ग्रसित, स्वलीनता है इसकी हिंदी, स्वलीनता में रहना, अपनी फीलिंग्स ना डिस्क्राइब कर पाना, अपने आप की बातें ना बता पाना, ये क्या होता है? Absorb in the self, autism का लक्षण होते हैं ये। Which one of them is not a communicable disease. जब कम्युनिकेबल डिजीज जो होती है जो एक जगह से दूसरी जगह पे या एक स्थान से दूसरे स्थान, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति पे हवा, पानी वगैरह इन सब के थ्रू नहीं फैलती है। तो कफ फैलेगा, टीबी फैलेगा, चिकन पॉक्स भी फैलते हैं, बट डायबिटीज़ नहीं फैलती, जिससे होती है उस तक ही रहती है। नेक्स्ट है which is not the factor for the success of work education. Work education का सक्सेस नहीं है। Which is not the factor for the success of work education. High academic marks, broad mindness अच्छी बात है, imaginative and creating aptitude, feelings of cooperation, तीनों ही अच्छी बात है। बट ज़रूरी नहीं है कि जो बच्चा मार्क अच्छे अच्छे नंबर ला रहा है, जो बढ़िया है पढ़ने में, इंटेलिजेंट है, वो वर्क एजुकेशन में भी सक्सेस का फैक्टर है। मैं बेसिकली वर्क एजुकेशन ना, जो बच्चे मार्क्स ज़्यादा लाते हैं, अच्छे लाते हैं, सिर्फ उनको उन्हीं के लेवल पे जज नहीं करते। जैसे हमारी पहले थिंकिंग होती थी जो बच्चा पढ़ाई में अच्छा है वही कुछ कर सकता है, नहीं तो नहीं। हमारे मम्मी पापा भी बोलते होंगे कि अगर पढ़ लो पढ़ लो तो कुछ बन लिख जाओगे, अरे नहीं पढ़ेंगे तो क्या कुछ नहीं बन पाएंगे। तो पहले होता था ऐसे, बट अब जो है, अब स्किल, आज के टाइम पे स्किल्स काम करती हैं, पढ़ाई लिखाई से कुछ नहीं होता। हम लोग भी इतने पढ़े लिखे बैठे हैं, डाइट है, ग्रेजुएशन है, इतने सारे टेट क्लियर है, ठीक है, मास्टर्स है, बट जॉब का क्या नहीं, बट हमसे ज़्यादा जो स्किल है जिनके पास वो कमा रहे होंगे, कर रहे होंगे। तो अब तो स्किल्स ही मैटर करती हैं, ये मार्क्स वगैरह कुछ मैटर नहीं करते ना, ये किसी के इंटेलिजेंस लेवल को डिस्क्राइब करते हैं। मार्क्स अच्छे हो तो भी इंटेलिजेंट है, नहीं अच्छे तो भी इंटेलिजेंट हो, ठीक है। सब अपने आप में यूनिक है, सब स्पेशल है, किसी को हम किसी से जज नहीं कर सकते। How many identity statues are there? तो स्टेटसेज, तो 4 स्टेटस हैं, 4 इनका फेवरेट नंबर है इसमें। Guilt, shame, envy, pride, embarrassment, these emotions are self conscious emotions. Anger वाले तो है नहीं, गिल्ट और शेम, डिप्रेसिंग भी नहीं है। सैड इमोशंस हो सकते हैं, गिल्ट होती है तो बुरा लगता है, शेम, एनवी, प्राइड, एम्बेरसमेंट, तो ये सेल्फ कॉन्शियस इमोशंस हैं। वैसे डी राइट आंसर है। Factors that do not affect diet is media. Obviously body size, age, eating habits करेंगे, बट मीडिया का क्या इफेक्ट है हमारी डाइट पे? कुछ नहीं। How many themes are there for good citizenship? तो 5 थीम्स है गुड सिटीजनशिप की। An activity like participating in cleanliness drives come under, ये जो क्लीनलीनेस जैसी सफाई करना है उसमें पार्टिसिपेट करना किसके अंदर एक्टिविटी आती है? Fulfilment of basic need, cultural agency, environment awareness और कम्युनिटी सर्विस। तो ये कम्युनिटी सर्विस के अंदर आती है, ठीक है। What should we not do during a fracture? Fracture के दौरान हमको क्या नहीं करना चाहिए? Mobilise injured area, go to hospital, place splint, apply ice pack, ठीक है। मोबिलाइज इंजर्ड एरिया मतलब कि जब फ्रैक्चर हुआ है तो उसको अच्छे से मोड़ना या रगड़ना नहीं चाहिए, जहाँ पे हमें फ्रैक्चर हुआ है मोड़ना रगड़ना, ठीक है, ये नहीं करना चाहिए। Social smile appears between 6 and 10 weeks. Social smile बच्चे की आती है 6 से 10 वीक्स में, ठीक है। अच्छा, दूसरों को देख के हंसने लगता होगा 8 वीक तक में, 2 महीने में। In which of the following attachment do infants use the parents as a secure base के रूप में किसको यूज़ करते हैं? तो सिक्योर असेसमेंट बोलते हैं। अच्छा, जो बच्चा है अपने मतलब मम्मी के पास रहेगा तो ठीक है खुश हो जाता है, किसी और के पास जाएगा तो रोने लगता है, इसको सिक्योर अटैचमेंट बोलते हैं, secure attachment. Which among them is not a nutrient? Nutrient क्या नहीं है? रफेज, मिनरल सॉल्ट, वाटर और आयरन, तो आयरन नहीं है। नेक्स्ट है what is the full form SMC, school management committee, बताने की जरूरत नहीं, इतनी बार हम nios की सीरीज में इसको डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट है activities like making mats, mask, holders, clay, toys etcetera related to beautification of environment, fulfilment of basic need, community service, environment awareness, but beautification of environment seriously? Work education की एक्टिविटीज़ हैं, हैंड से रिलेटेड है, तो इसका आंसर ये होगा, तो सी है इसका answer, beautification of environment. Factors that affect the process of group formation are, वो फैक्टर्स क्या हैं जो ग्रुप फॉर्मेशन को अफेक्ट करते हैं, like availability of time, none, availability of space. तो देखो हम अपने सेंस का यूज़ करेंगे, दोनों लगा देंगे, availability of space and availability of time.
Availability. How much percentage of parents in included in SMC? तो ये जब हमने राइट टू एजुकेशन पढ़ा था तो स्कूल मैनेजमेंट कमेटी के बारे में पढ़ा था, आपको डिटेल में बताया था कि SMC में जो होता है 75% लोग पेरेंट्स होते हैं और जो बाकी के 1/3 बचते हैं, मतलब 75 हो गया, 2/3, 1/3 इसमें से बचा। तो ये क्या होता है, 1/3 जिसमें से टीचर्स चुनते हैं और कोई उस संस्था का कोई हेड होता है, जो स्कूल जहाँ पर है उस एरिया का कोई एक हेड होता है, और बाकी के जो हैं वो किसके द्वारा चुने जाते हैं, पेरेंट्स के द्वारा वहाँ के, ठीक है, पेरेंट्स वो सारे मिलके ऐसे चुनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है which of the following does not come under a healthful school physical environment. कोई भी एक स्कूल फिजिकल एनवायरनमेंट के अंदर नहीं आता है। Which one of the following does not come under a healthful school physical, toilets, comfortable seat, drinking water. तो ये यस एक अच्छे स्कूल के फिजिकल एनवायरनमेंट के लिए सारी चीज़ें ज़रूरी हैं हेल्थफुल के लिए, बट बुक्स नहीं है, ठीक है। बुक फिजिकल एनवायरनमेंट में थोड़ी आएंगी हेल्थफुल वाले में, ठीक है, वो तो हमारी बिल्कुल चाहिए ही चाहिए, सारी चीज़ें चाहिए वैसे तो। Who propose the goodness of fit model, एक मॉडल है गुडनेस ऑफ फिट मॉडल, ये किसने दिया है, तो ये दिया है थॉमस एंड चीज़ ने, थॉमस एंड चीज़ ने ये मॉडल दिया है। नेक्स्ट है how many work experience based methods are there, कितने एक्सपीरियंस बेस्ड मेथड होते हैं, तो 5 हैं एक्सपीरियंस बेस्ड मेथड, ठीक है। नेक्स्ट है factors like language and verbal reasoning, executive function, make believe play contribute to children's theory of mind. Language development में नहीं, मोरल डेवलपमेंट नहीं, कॉग्निटिव डेवलपमेंट नहीं, ये क्या है, चिल्ड्रंस थ्योरी ऑफ माइंड है, जिसमें हम verbal reasoning, executive function, make believe play ये सारी चीज़ें करते हैं। तो ये किसको इफेक्ट करती है, चिल्ड्रंस की थ्योरी ऑफ माइंड को, ठीक है। सो ये वीडियो कंप्लीट हो गई। ये था आपका 26 मार्च का पेपर फर्स्ट शिफ्ट का। अब मैं ट्राई करूँगी कि इसकी मैथ्स भी करा दूँ, ठीक है, ताकि आपको हेल्पफुल हो। आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना।